हेलो गाइज, आप लोग का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर दबा दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप सभी लोगों को बता दें कि ऑलिव बोर्ड जो है वो वैलेंटाइंस डे स्पेशल ऑफर लाया है, जो कि तेरह फरवरी से पंद्रह फरवरी के बीच में आपको मिलेगा। पचपन प्रतिशत छूट है जैब और CAIIB कोर्स और टेस्ट के ऊपर, जिसमें आपको live classes, video lessons, live practice sessions, complete test series आपको मिलेगा। और इसके लिए आपको कोड यूज करना होगा VDAY. आप यहाँ पर देख सकते हैं VDAY आप लोग कोड यूज करिए। साथ ही साथ अगर आपको इसका FREE MOCK TEST लेना है तो उसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप इस कोर्स को भी जाकर वहीं से आप ले सकते हैं। इनको क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, जहां पर आपको ईमेल ईमेल आईडी डालकर आपको साइन अप कर लेना है।
रजिस्टर करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको टेक टेस्ट दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके सबसे पहली जो अपडेट है वो है आपकी UP स्कॉलर्शिप स्टेटस को लेकर के। जैसा कि आपको पता है कि कल से आप सभी लोगों का जो स्कॉलरशिप स्टेटस है वो बदलने लगा है। बहुत सारे छात्रों का जो पहले जो है पेंडिंग दिखा रहा था, फिर वो चाहे आपका अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस हो और फिर चाहे आपका verification by district welfare officer हो, तो जिन भी छात्रों का जहां पर पेंडिंग दिखा रहा था अब वो धीरे धीरे जो है सही हो रहा है। तो आप लोग अपना जो स्टेटस है उसको आप लोग समय समय पर जो है उसको चेक करते रहें, ठीक है। आप कम से कम मान के चलिए एक दिन में आप दो बार अपना स्टेटस को जरूर चेक किया करिए, ठीक है, ताकि आप लोगों को भी पता लग जाए कि आप लोगों का जो पेंडिंग वाली जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रही है कि नहीं सॉल्व हो रही है। कल जो है बहुत सारे छात्रों का जिनका भी अकाउंट में पेंडिंग दिखा रहा था, यानी कि जो अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस था वो जो पेंडिंग दिखा रहा था, अब जो है वो वेरिफिकेशन हो चुका है। इसको लेकर के हमने शाम को वीडियो बनाई थी, उस समय पर आप लोगों ने चेक किया, आप लोगों में से बहुत सारे छात्रों का जो वेरीफाई दिखा रहा है और बहुत से छात्र ऐसे थे जिन लोगों का रात में जो है वेरीफाई दिखाया। तो अब जो है इस पर काम बहुत तेजी से हो रहा है, क्योंकि इस पर जो है निर्देश भी मिल चुके हैं। जितने भी अधिकारी समाज कल्याण विभाग के हैं उनको बताया गया है कि आप लोग इस काम को बहुत ही जल्दी से जल्दी निपटा दीजिए, क्योंकि 25 मार्च के पहले जिन भी छात्रों की स्कॉलरशिप देनी है उन सभी लोगों की जो स्कॉलरशिप है वो आ जाएगी, ठीक है। बाकी जो भी अपडेट मुझे मिलती है वो आपको हम सारी चीजें बता देते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली जो अपडेट है वो CTET रिजल्ट को लेकर के है। तो कल जो है सीबीएसई न्यूज पर जो है इस पर एक अपडेट आई थी कि CTET 2021 results on February 15, know how to check result, ठीक है। तो रिजल्ट आप लोगों का आज जो है आ जाएगा, 15 तारीख है। और पहले भी जो एक टेंटेटिव डेट जो है बताया था सीबीएसई ने कि हम 15 फरवरी के आसपास, उन्होंने ये नहीं कहा था कि हम 15 फरवरी को रिजल्ट देंगे, उन्होंने ये भी कहा था कि पहले भी रिजल्ट आ सकता है, बट पहले तो आया नहीं, लेकिन 15 फरवरी को आप सभी लोगों का जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। आज जो है आप लोगों को ये देखने को मिल जाएगा सीबीएसई की ऑफिशियल साइट पर। साथ ही साथ आप जहां से भी रिजल्ट वगैरह चेक करते हो आप वहां से भी जाकर इसको चेक कर सकते हैं। जब ये रिजल्ट आएगा CTET का तब हम आपको इन्फॉर्म जरूर करेंगे, ठीक है। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। चलिए अब हम आ जाते हैं अपडेट के ऊपर। यहां पर लिखा है कि हाई कोर्ट का पीसीएस 2018 में चयनित अभ्यर्थियों को नोटिस। क्या है अपडेट देखते हैं। सुनवाई से पूर्व कोर्ट ने अपना पक्ष रखने का दिया निर्देश। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने पीसीएस 2018 में चयनित अभ्यर्थियों को नोटिस जारी किया है। न्यायालय ने एक वैकल्पिक विषय लेने वाले इन अभ्यर्थियों को स्केलिंग लागू न किए जाने के मामले में दायर याचिका में अपना पक्ष रखने के निर्देश दिए हैं, जिससे सभी पक्षों को सुनकर फैसला किया जाए। यह आदेश न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्रा ने पीसीएस अभ्यर्थी अखंड प्रताप सिंह की याचिका पर दिया है। याचिका में पीसीएस 2018 के मुख्य परीक्षा के परिणाम व अंतिम चयन सूची को चुनौती दी है। दोनों परिणाम रद्द करने की मांग की गई। कहा कि लोक सेवा आयोग ने पीसीएस 2018 के मुख्य परीक्षा में वैकल्पिक विषय में बिना स्केलिंग लागू किए परीक्षा में मिले अंकों के आधार पर ही परिणाम जारी कर दिया, जबकि 6 जुलाई 2018 को जारी विज्ञापन में क्लास 15 के सब क्लास 13 में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि वैकल्पिक विषय में स्केलिंग लागू की जाएगी, मगर लोक सेवा आयोग ने मनमाने तरीके से अपने ही विज्ञापन को दी गई शर्त का उल्लंघन किया, जिससे परीक्षा परिणाम पूरी तरह से सही घोषित नहीं किया गया। आयोग ने अधिवक्ता ने सुप्रीम कोर्ट के संजय सिंह के केस का निर्णय हवाला देकर कहा कि स्केलिंग लागू करने की आवश्यकता विशेष मामलों में होती है, न कि हर एक मामले में। इसे लेकर आयोग ने एक विशेषज्ञ कमेटी गठित की थी। 26 फरवरी 2020 को कमेटी की रिपोर्ट ने कहा गया कि कुछ विषयों में अभ्यर्थियों को मिलने मिलने वाले अंकों में अंतर इतना अधिक नहीं है कि स्केलिंग लागू करने की आवश्यकता पड़े। न्यायालय ने कहा कि क्या आयोग के पास यह विकल्प है कि विज्ञापन में घोषित शर्त के बावजूद कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर स्केलिंग लागू न करें। न्यायालय ने कहा कि अंतिम चयन सूची जारी हो चुकी है और चयनित अभ्यर्थियों के अधिकार भी उत्पन्न हो गए हैं, उनका पक्ष जाने बिना निर्णय करना उचित नहीं होगा। तो ये देख लीजिए, एक अपडेट है पीसीएस 2018 को लेकर के और चयनित अभ्यर्थियों को जो है यहाँ पर नोटिस दी गई है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं अंतिम परिणाम घोषित होने पर ही जारी होगी उत्तर कुंजी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग Uppsc की ओर से अंतिम उत्तर कुंजी जारी नहीं करने का मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुँच गया है। कोर्ट में याचिका दाखिल कर अंतिम उत्तर कुंजी जारी करने का आग्रह किया गया है। आयोग ने कोर्ट को बताया कि अंतिम परीक्षा परिणाम घोषित होने के बाद उत्तर कुंजी जारी की जाती है। ये चीज यहाँ पर इन्होंने बता दिया है। और अब आ जाते हैं अगली अपडेट पर, और अगली अपडेट जो है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के है। जैसा कि आपको पता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की जो उत्तर कुंजी आई उसमें बहुत सारी जो है समस्याओं देख, समस्या जो है देखने को मिली हम लोगों को। क्या है अपडेट, पहले इसको देखते हैं। लिखा, उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग विज्ञापन संख्या 50 की लिखित परीक्षा की अंतिम उत्तर कुंजी को अब संशोधित करके जारी करेगा। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। खामियों को 16 से 17 फरवरी के बीच दूर कर लिया जाएगा। इसके पहले आयोग प्राथमिक उत्तर कुंजी को 3 बार संशोधित कर चुका है। आयोग ने इन इस विज्ञापन के तहत 47 विषयों में असिस्टेंट प्रोफेसर की 2003 पदों की भर्ती निकाल, निकाली। इसकी 3 चरणों में 30 अक्टूबर, 13 व 28 नवंबर को लिखित परीक्षा कराई गई थी। इसकी अंतिम उत्तर कुंजी 12 फरवरी को जारी की गई। अभ्यर्थियों को उत्तर कुंजी में खामी मिली। इसके तहत वाणिज्य के प्रश्न पत्र का 4 सेट ए बी सी डी बनाया गया था। ठीक है, तो इसकी भी अंतिम कुंजी, जो अंतिम उत्तर कुंजी उसे भी जारी करने की जो तैयारी है वो चल रही है। चलिए वहीं पर हम बात कर लेते हैं टीजीटी पीजीटी कॉलेज आवंटन को लेकर के। तो दो सौ नवासी टीजीटी पीजीटी चयनितों को मिले नए विद्यालय। प्रवक्ता संवर्ग पीजीटी और परीक्षा और प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी 2016 की भर्ती परीक्षा में गलत विद्यालय आवंटन से भटक गए चयनित शिक्षकों के लिए राहत भरी खबर है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने दो सौ नवासी नौ चयनित शिक्षकों को नया विद्यालय आवंटित कर जिले में पैनल भेज दिया है। इसमें दो सौ छियासठ शिक्षकों को पूर्व में में आवंटित जनपद में रिक्त पद न होने से दूसरे जिले के विद्यालय में समायोजित किया गया है। चयन बोर्ड ने वर्ष 2016 की भर्ती परीक्षा आयोजित कराई। परिणाम घोषित किए जाने के बाद चयनित शिक्षकों को विद्यालय आवंटित कर जिलों में पैनल भेजा गया था। कार्यभार ग्रहण करने चयनित शिक्षक विद्यालय पहुंचे तो ज्ञात हुआ कि उन्हें गलत विद्यालय आवंटित हो गए हैं। इसमें कुछ विद्यालयों में प्रोन्नति तो कुछ में स्थानांतरण से पद भर गया था। इसके अलावा ऐसे भी पुरुष शिक्षक थे जिन्हें गर्ल्स कॉलेज आवंटित हो गया था, जो कुछ सामान्य वर्ग के शिक्षकों को अल्पसंख्यक कॉलेज आवंटित हो गया था। यानी कि बहुत सारी जो चीजें थी वो आवंटित हो गई थी गलत तरीके से। लेकिन अब जो है नए विद्यालय जो है मिले, यहाँ पर बात की गई है। विद्यालय आवंटन समेत कई मांगों को लेकर चयन बोर्ड पर प्रदर्शन। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के खिलाफ माध्यमिक शिक्षक संघ एकजुट और प्रतियोगी मोर्चा ने प्रवक्ता 2021 का संशोधित पैनल घोषित करने, प्रधानाचार्य भर्ती साक्षात्कार शुरू करने सहित कई मांगों को लेकर प्रदर्शन किया। शिक्षक संघ एकजुट के संरक्षक डॉक्टर हरिप्रकाश ने चेतावनी दी है कि 24 घंटे में हिंदी विषय का संशोधित पैनल नहीं घोषित किया गया तो चयन बोर्ड के बाहर बेमियादी धरना प्रदर्शन किया जाएगा। प्रतियोगी मोर्चा अध्यक्ष विक्की खान ने वर्ष 2019 की प्रधानाचार्य भर्ती का साक्षात्कार टीजीटी जीव विज्ञान 2011 का परिणाम घोषित करने की मांग उठाई। चयन बोर्ड सचिव नवल किशोर के प्रदर्शन करने पहुंचे अभ्यर्थियों ने प्रतिनिधिमंडल से वार्ता की। प्रदर्शन में उपेंद्र, मिथिलेश कुमार मौर्य, अर्चना अर्चना सिंह, राजेश कुमार श्यामबली यादव आदि जो है शामिल रहे। तो आप देख सकते हैं दो सौ नवासी टीजीटी पीजीटी चयनितों को मिले नए नए विद्यालय लेकर प्रदर्शन जो है इसको चल रहा है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर ऑफलाइन परीक्षाओं का विरोध और घेराव। इलाहाबाद विश्वविद्यालय परिसर में निकला जुलूस, परीक्षा नियंत्रक कार्यालय घेरा, हंगामा बढ़ाने पर पहुंची पुलिस फोर्स। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में स्नातक की परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में कराए जाने के निर्णय के विरोध में सोमवार को बड़ी संख्या में छात्रों ने परीक्षा नियंत्रक कार्यालय का घेराव किया। हंगामे के बीच मौके पर पुलिस फोर्स बुला ली गई। इलाहाबाद प्रशासन ने अधिकारियों और छात्रों के बीच तीखी बहस भी हुई। छात्रों को आश्वस्त किया गया कि उनकी मांगे परीक्षा समिति के समक्ष रखी जाएंगी। छात्रों ने चेतावनी दी कि मांगे नहीं मानी गई तो आंदोलन तेज होगा। कुछ दिनों पहले परीक्षा समिति की बैठक में निर्णय लिया गया था कि 22 अप्रैल से स्नातक द्वितीय एवं तृतीय वर्ष की परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में कराई जाएंगी। निर्णय के बाद इसका विरोध शुरू हो गया। छात्रों का कहना है कि जब पूरे साल ऑनलाइन मोड में कक्षाओं का संचालन किया गया तो ऑनलाइन मोड में ही परीक्षाएं आयोजित की जानी चाहिए। सोमवार से विश्वविद्यालय में स्नातक द्वितीय एवं तृतीय वर्ष की ऑफलाइन कक्षाएं भी शुरू हो गई हैं। महीनों बाद परिसर में छात्र इकट्ठा हुए तो ऑनलाइन परीक्षाएं कराए जाने की मांग को लेकर जुलूस निकलने लगे। छात्र संघ भवन से छात्र परीक्षा नियंत्रक कार्यालय पहुंचे और घेराव शुरू कर दिया। छात्र ऑनलाइन सॉरी ऑफलाइन परीक्षाएं कराए जाने का फैसला वापस लिए जाने की मांग पर अड़े हैं। हंगामा बढ़ने पर पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच गए और छात्रों से बात की। परीक्षा नियंत्रक रविंद्र कुमार सिंह भी छात्रों के बीच पहुंचे। आप ये देख सकते हैं बहुत सारे छात्र हैं जो ऑफलाइन परीक्षा का जो है विरोध कर रहे हैं और उन सभी लोगों की बस एक ही मांग है कि अगर आपने क्लास जो है ऑनलाइन कराई, पढ़ाई आपने ऑनलाइन करी तो परीक्षा ऑफलाइन कराने का कोई मतलब नहीं बनता है। अब देखना यह होगा इस पर डिसीजन क्या आता है। वहीं पर आप देख लीजिए अगली जो अपडेट है, इस अपडेट के बारे में भी हम लोग अभी पढ़ चुके हैं, तो इसको पढ़ने की कोई भी जरूरत है नहीं। तो ये रही आज की अपडेट। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।